हेलो दोस्तों स्वागत आप सभी का हमारे उनलाइन चैनल अराध्या अरेस अकेडमी में दोस्तों राजस्तान में आयोजित रीट बरती परिक्षा लेवल टू के लिए सामाजिक विज्ञान के मोडल पेपर की टेस्स स्टार्ट की गई थी जिसमें अपना दोस्तों एक मोडल पेपर है वो कंपलीट हो चुका है आज दोस्तों इसमें दूसरा नंबर का मोडल पेपर है और आप सभी को पता है कि इसमें फुल मोडल पेपर आपको दिया जाता है टोटल 150 प्रसन इसमें सामिल किये जाते हैं दोस्तों अरद्यारिस अकेडमी के यूटूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें बेल आइकन को दबाएं वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें अगर आपने पिछला मोडल प जिलों में चंबल नदी के प्रवाचेतर में इस्तित भुभाग कौन सा है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है विंदे कगार भुभाग तो इसमें सी नंबर का ओप्शन सयुत्तर हो जाएगा नेक्स्ट कुशन है इसमें देखिए सेकंड नंबर प्रेसन है सुमेलि करना है कि कैसे करेंगे तो बिकानेर में दोस्तो कौन सा खनीज का उत्पादन होता है तो दोस्तों लिगनाइट कोईले का उत्पादन होता है बिकानयर में तो अबरक का उत्पादन होता है और नागोर में दोस्तो जिपसम का उत्पादन होता है और उदैपुर में सीसा जस्ता का उत्पादन होता है तो इसलिए इस प्रसन का राइट आंसर हो जाएगा दो तीन चार एक दो तीन चार एक तो इसमें डी नमबर का जो अप्शन है वो इस 2011 की जनगर्णा में राजस्तान का ग्रामीरिंड लिंगानुपात कितना है तो इसका सयूत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों 933 है ए नमबर का उप्षन सयूत्तर हो जाएगा नेक्स्ट है चार नमबर प्रेसन है इसमें देखिए सुमेलित कीजिए सुची फर्ष्ट और सुची सेकिंड दे रखा है ठीक है एक तरफ है दोस्तों ये ताप विद्धूत प्रेजना है ठीक है और दूसरी तरफ जिले दे रखे हैं यानि कि अपने को बताना है कि कौन सी प्रेजना कौन से जिले में इस्तित है ये अपने को इसमें बताना है ठीक है तो देखे दोस्तों य ये दोस्तों काँपर है तो ये बाडमेर में है और बागोर बागोर प्रयुजना है ये दोस्तों भीलवाड़ा में है और सूरतगड गंगानगर में है ठीक है तो इस प्रशन का राइट आंसर क्या हो जाएगा तीन चार एक दो तीन चार एक दो तो कूट बासामिस का सहुत् कवक रोग हैं गेहु में पाए जाने वाले दो परमुक कवक रोग हैं तो वो कौन से हैं तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है काला किट और सपट यह है दोस्तों गेहु में पाए जाने वाले दो कवक रोग ठीक है नेक्स्ट वायू मंडल में आदरता ग्राही केंदर क की तरह कौन कार्य करता है वायू मंडल में अदरता ग्रहिके इंदर की तरह कोन कार्य करता है तो इसका सहिद्द्टर हो जाएगा वह धूल और नमक के कन ब AO नमबर का उप्सन इसका सहिद्द्र हो जाएगा next अगे देखिए साथ नमबर का प्रस्ण है महाद वी पिये विस्तापन सिद्दान्त किस ने दिया तो दोस्तों महाद वी पिये विस्तापन सिद्दान्त किस ने दिया तो ये दिया दोस्तों वेगनर ने किस ने वेगनर ने ए नमबर का उप्शन सही उत्तर हो जाएगा देखिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे सामाजिक विज्ञान के 60 प्रस्ण लिये हैं ठीक है फिर उसके बाद में दोस्तों आपको 30 प्रस्ण है वो बाल विकास्ता सिक्सा सास्तर के मिलेंगे ठीक है 90 और 90 के बाद में दोस्तों अपन 30 प्रस्ण है वो हिंदी बासा के लेंगे ठीक है फिर उसके बाद में दोस्तो अपने संसकर्थ के 30 प्रसन लेंगे तो ऐसे करके अपने 150 प्रसन है वो पूरे हो जाएंगे सुरुवाती जो अपने प्रसन चल रहे हैं ये सामजिक विज्ञान के प्रसन चल रहे हैं ठीक है ये आपको याद रखना है नेक्स्ट नएण नमबर प्रसन है विश्व में सरवादिक वारशिक तापांतर वाला इस्तान है तो वो कौँसा है वो है दोस्तो बर्खोयांस्क जो रूस में पड़ता है ये तो इसमें C नमबर का उप्शन सयुत्तर हो जाएगा नेक्स्ट निमिन में से कौन सी ठंडी जलदारा है तो ठंडी जलदारा है वो कौन सी है तो इसका सयुत्तर हो जाएगा वो है दोस्तो इसमें कौन सा तो वो है के नारी की दारा D नमबर का उप्शन सयुत्तर राष्टिय इस्तर पर उपभोगता मंच में कूल सदस्यों की संक्या होती है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो पाँच बी नमबर उप्शन सयुत्तर नेक्स्ट आगे देखिए बारा नमबर का प्रिशन है भारत में सरवादिक अनुसूचित जनजाती की जनसंक्या परतिसत वाला राज्य है तो वो कौन सा है तो वो है दोस्तो मिजोरम ए नमबर का उप्शन सयुत्तर नेक्स्ट है वन्य जीव सरक्षन अदिनियम कब पारित किया गया तो ये दोस्तो पारित किया गया सन गुनी सो बहतर में डी नमबर उप्शन सयुत्तर नेक्स्ट है चोधर नमबर का प्रिसन है इसमें देखिए पूर्वी गाट की सरेणियों का दक्षन से उत्तर की और सही क्रम है तो वो कौन सा है तो वो है दोस्तो नेलगिरी की पाढ़ियां फिर सेवराई की पाढ़ियां फिर जेवादी फिर पाल कॉंडा और फिर नला मल की पाढ़ियां तो दोस्तो यह है इसका राइट आंसर सी नमबर का प्रिसन ठीक है आगे चलते हैं पंदरा नमबर का प्रिसन है रतना जमुना कृष्णा पदमा कौन सी फसल की किसमे है तो इसका सयूत्तर हो जाएगा वो है मक्का की किसमे है ए नमबर का प्रिसन सयूत्तर नेक्स्ट है वह प्रसीद बंदरगा है जहां से गुप्त युग में जहाज दक्षनी पूर्वी ACI राष्टरों को रवना होते थे तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है तामर लिपती डी नमबर का ओप्षन से उत्तर नेक्स्ट है 17 नमबर का प्रस्ण है निम्न में से अतियंत सुक्सम कणो वाली मिट्टी है तो इसका से उत्तर हो जाएगा वो है ची कमिटी ए नमबर का ओप्षन से उत्तर नेक्स्ट है 2017 में परती दिन कितने लंबे राष्टी राजमारगों के निर्मान का लक्से रखा गया था तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 30 किलो मिट्र का बी नमबर ओप्षन से उत्तर नेक्स्ट है परदान मंत्री फसल बीमा योजना के अंतरगत के अंदर वराज्य की बागेदारी है तो वो कितनी है तो वो है दोस्तो 50-50 पचास तीक है ये नमबर ओप्षन से उत्तर नेक्स्ट है भारत निर्मान योजना कब सुरू की गई तो ये योजना सुरू की गई दोस्तो 16 दिसंबर 2005 को भारत निर्मान योजना प्रारंब की गई नेक्स्ट है 21 नमबर प्रेसने निम्न में से कौन सा यूग में सुमेलित नहीं है तो दोस्तो कौन सा यूग में सुम पर गलत है तीक है राजमूंदरी यह अंदर प्रदेश में है बेलारी लोह ऐसकी की खान है और लाजगंड यह बॉक्साइट की है तो यहां पर अमलाई है यह गलत दे रखा है तो इसमें सी नंबर उप्शन सहुतर नेक्स्ट है बाइस नंबर प्रेसन है गुप्त सामराज् भारत की दसा का वर्णन किया है उनका नाम क्या है उनका नाम है तो इसमें और सी नंबर का उप्शन सहुतर हो जाएगा यह चंद्र गुप्डित्य के समय आए थे नेक्स्ट लहें देखा रनत बवर का गजानन्द मंदिर त्रिनिनेट्र गनेश लेटे हुए गनेशंजी इस्तित हैं दुबार देखिए रनत बावर का गजानंद बंदिर त्रीनेत्र गनेश जी और लेटे हुए गनेश जी इस्तित है तो वो कहां पर हैं तो वो हैं दोस्तों सवाई मादपुर में नेक्स्ट है दोली में क्या है तो दोली में शिलालेख है ठीक है तो इसमें बी न ठीक है ये जैन संत बदर बाहु के समकालीन था ये चंदर गुपत मोरे और बदर बाहु से ही दोस्तो जैन दरम की दिक्सिया ली थी चंदर गुपत मोरे ने नेक्स्ट है बाबर को किस यूद में कलंदर की उपादी दी गई तो दोस्तो बाबर को पानीपत के पर्थम यूद में कलंदर की उपादी दी गई थी सी नमबर का उप्सन से उत्तर हो जाएगा नेक्स्ट है इसमें देखिए रामायन के संदर्ब में ऐसा तेकतन है तो दोस्तो रमैन के संदरeb में ऐस पिरकतन कॉन सा है देखिए इसे भारत का आदी महाकाव्वे तथा वाल्मिक्य को आदी कवी माना जाता है बिल्कुल सही है आगे देखे इसके रचेता मेर्ची वाल्मिक्य है बिल्कुल सही है इसका अन्तिम संखिलन चार सो ईश्वी के असपास हुआ ये भी बिल्कुल सही है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इन में से कोई भी गलत नहीं है तो D नमबर का उप्शन सही उत्तर हो जाएगा इसका नेक्स्ट है राजस्तान का सबसे प्राची निस्तल कुंसा है तो सबसे प्राची निस्तल है दोस्तों बागोर कुंसा है बागोर कहां पर पड़ता है विलवडा में नेक्स्ट है आगे देखिए 32 नमबर प्रेशने वहें जेल जिसमें सुबास चंदरबोस लोक मानने तिलक और लाला लाज पत्राय ने अपना बंदी जीवन वेतित किया था वो कौन सी थी? यानि कि वहें जेल जिसमें सुबास चंदरबोस, लोक मानने तिलक और लाला लाज पत्राय ने अपना बंदी जीवन वेतित किया था वो कौन सी थी? तो इसका right answer हो जाएगा वो है दोस्तों, मांडले जेल, ठीक है, ए नमबर option सहुतर, next है, यह है वाक्य किसका है, तिलक भारतिय ऐसानती के जनक थे, यह है वाक्य किसका है, किबाल गंगादर तिलक भारतिय ऐसानती के जनक थे, तो इसका right answer हो जाएगा, वो है दोस्तों, वेल टिक है यह इनके वाक्य थे यह सी नंबर ओप्शन सयुत्तर नेक्स्ट है सोतीस नंबर प्रेस्ट ने 1551 इस्वी में किस गवर्नर्ट जन्रल ने अवद के संदर्ब में निम्न टिपनी की थी एक दिन हमारे मुह में ही आके गिरेगा तो इसका राइट निम्न टिपनी थी आंसर हो जाएगा यह कतन दोस्तों किसका था तो यह लाड़ डल होजी का कतन था ठीक है तो इसमें अठारा सो इकाउन इस्वी की बात हो रही है दोस्ते आपे तो डी नंबर का उप्शन सही तर नेक्स्ट है 35 नंबर प्रेसने किस सासक के समय जजिया एक अलग टेक्स बन गया तो दोस्तों यह फिरोज तुगलक के समय यह अलग टेक्स बन गया नेक्स्ट है अमिर खुसरों ने किसके विकास में अगर गामी की भूमी का निबाई तो सही उत्तर हो जाएगा वो है खड़ी बोली की में ठीक है डी नंबर का उप्शन सही उत्तर हो जाएगा नेक्स्ट है 37 नंबर प्रेसने इसमें देखिए किस बक्ति आंदोलन के संत ने यह कहा कि इस दू जिबहू लख होई नबीबीस ठीक है दूबार देखिए इस दू जिबहू लख होई लख बीस लख लख गेड़ा आखिये एक नाम जगदीस तो दोस्तों यह किस ने कहा था कौन से संत ने कहा था तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है गुरू नानक ने कहा था दोस्तों यह नंबर का उप्शन सही उत्तर नक्स्ट है 38 नंबर प्रेशन है इसमें देखिए असधारा निराधारा निरालंब सरस्वती पंडित खंडिता ठीक है असधारा निराधारा निरालंब सरस्वती पंडित खंडिता है यह उक्ति किस परमार सासक से जुड़ी हुई है तो इसका राइट आंसर हो जागा यह राजा बोच्चे जुड़ी हुई है, C नमबर उप्शन सहुत्र, नेक्स्ट हैं, निमलेकित में से कौन सा मंदिर सबसे प्राचीन सरचनात्मक मंदिर है और अभी भी खड़ा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, वो है दोस्तो, साची का मंदिर संख्या, दोस्तो इसम में 17, ठीक है, तो इसमें B नमबर का उप्शन सही उतर हो जाएगा, नेक्स्ट हैं, चारीस नमबर प्रेस्द है, सुबाज़ चंदर बोस किस वर्स भारत से भाग निकले तो दोस्तों गुनी सो 41 में सुबाश संदर भारत से भाग निकले थे नेक्स्ट है देश में पंचायती राज को सवेधानिक रूप से लागू करने वाला पहला राजे बना था देश को चोरी देश में पंशायतिराज को सवेधानिक रूप से लागो करने वाला पहला राजै बना राईट आंसर हो जाएगा इसका वह है महाराश्टर ञखे हैं? सवेधानिक रूप से बात कर रहे हैं दोस्तों यहां पे ठीक है? और वैसे पंचायती राज देश में सरोपर्तम राजस्तान के नागोर जिले के बगदरी गाउं में दोस्तों पंचायती राज लागो हुआ था लेकिन सवेधानिक रूप से महराश्टर में लागो हुआ था ठीक है यह आपको इसमें याद रखना है नेक्स्ट है बियानलिस नमबर प्रेस नहीं इसमें देखिए तीन सो चपन को राज्य में अधिकतम कितने समय तक लगाया जा सकता है तो कितने समय तक लगाया जा सकता है यानि कि आर्टिकल तीन सो चपन को राज्य में अधिकतम कितने समय तक लगाया जा सकता है तो तीन वर सब्सक्राइब दोस्तों बताना है कि यह article किसे समंधित है ठीक है तो यहाँ पर आ ratio आ निर्फियों के वेतन तो दोस्तों 29-100 का वेतन कौन से article के तहत आता है तो इसका right answer हो जाएगा वो है दोस्तो इसमें article 125 कि इतना article 125 ठीक है और कारी वाहक मुखे नैज़ीज ये कौन से article के तहट आता है तो ये article 126 के तहट आता है और तरदर्थ नैज़ीज ये दोस्तो 127 आर्टिकल के तहट आता है और अवकास प्राप्त नैज़ीज ये दोस्तो आर्टिकल 127 के तहट आता है तो इसका right answer हो जाएगा वो है दोस्तो चार दो तीन एक यानि की ए नंबर का option सहयुतर हो जाएगा नेक्स्त आइड ये देश के पर्थम मुख्य निर्वाचन आयुगत कौन थे तो पर्थम मुख्य निर्वाचन आयुगत कौन थे तो इसका right answer हो जाएगा वो है सु कुमार सेन नैक्स्त आइड राजे लोक सेवा आयोक के पर्थम chairman कौन बने थे तो पर्थम chairman बने थे दोस्तों कौन? S के guest next 46 नबर प्रषन है पंद्सायती राज की सूची का विशे है तो दोस्तों ये कौन सी सूची का विशे है तो राज सूची का विशे है next संपत्ति का अधिकार वर्तमान में कैसा अधिकार है तो दोस्तों यह कानूनी अधिकार है ठीक है आगे देखें राश्टरपती के निर्वाचन समंधी विवादों का निरदारन कों करता है तो इसका answer हो जám कि वो हूं स्थम्न खटा है याने कि सुपरीम कौट नेक्स राश्तर पती को किस अनुचेद के तहथ विशिष्ट सरक्षण परदान किया गया है तो यह दोस्तो आटिकल तेंसวยश्ट सरक्षण परदान किया गया है नेक्स है निजता का अधिकारत सवेदान के किस अनुच्छेद में हैं तो दोस्तों ये अनुच्छेद 21 में आता है नेक्स्ट है वहें विदी जिसमें सिक्षार्थी दाइत्व को सरवादिक महत्व दिया जाता है कही जाती है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अनुसंदान विदी ए नमबर का ओप्शन नेक्स्ट है वहें विदी जिसमें सिक्षक को विद्यार्थियों के परती पूर्ण उत्रदाइत्व की भावना रखनी पड़ती है वहें है तो वहें दोस्तों इसमें समस्या विदी है सी नमबर का ओप्शन सवयुत्तर हो जाएगा नेक्स्ट है वहें सिक्षन विदी जिसमें सामाजिक समस्याओं योजनाओं तथा संस्ताओं के विशे में सिक्षक कम समय में इस पश्टता से समझा जा सकता है वहें है दोबार देखे वहें सिक्षन विदी जिसमें सामाजिक समस्याओं योजनाओं तथा संस्ताओं के व से में सिक्सक कम समय में इस पश्टा से समझा जा सकता है वहें विधी कौन सी है तो वहें विधी है दोस्तो इसमें कौन सी तो वहें विधी है दोस्तो इसमें वहें विधी है तो वहें विधी है दोस्तो इसमें वहें विधी है तो वहें विधी है तो वहें विधी है दोस्तो वे स्युम कार्ये करने पर बल देती है तो वह है दोस्तो योजनाविधी A नंबर का ऊप्शन सयुद्धतर पाठे पुस्तक विदी से सिक्षन का ततकलिन उद्देशे क्या है पाठे पुस्तक विदी से सिक्षन का ततकलिक उद्देशे है तो क्या है ततकलिक उद्देशे तो वो है दोस्तों पाठे पुस्तक में नहीत सूचना संप्रेक्षन से समझदारी का विकास ठीक है बी नमब प्रसने मानसिक समता का विकास नहीं होता है, मानसिक समता का विकास नहीं होता है, तो दोस्तों ये पाठे पुस्तक विदी में ही, ठीक है, डी नंबर का ओप्शन सहित्तर, सहयोग वे सहकारिता की भावना का विकास किस सिक्षन विदी से सरवादिक होता है, तो ये कौन से सि दोस्तों, वो है योजना विदी से C नमबर ओप्शन सही उतर, नेक्स्त पाठे पुस्तक विदी का चात्रों के संदरब में विशेश गुण है, तो विशेश गुण सवाद्याए वै, सवक्रिया दुवारा ग्यानारजन की सम्ता का विकास, B नमबर का ओप्शन सही उतर, न यह दोस है ठीक है यानि कि अत्यांत वैसील समय साथ दे है यह तो इसमें बी नमबर का उप्शन सहुत्तर हो जाएगा ठीक है तो दोस्तों यह अपने 60% अपने सामाजिक विज्ञान के कर लिए अब आपन 30% है वो दोस्तों बाल विकास तता सिक्सा सास्तर के करेंगे जो चा से बच्चे के संग्यानात्मक विकास है तो उत्तम इस्तान है तो वो कौन सा है तो वो है दोस्तों विद्याले एवं कक्षा का वातावरन है डी नमबर उप्शन सहुत्तर नेक्स्ट है बालक का किस अवस्ता में चहु मुखी विकास होता है किस अवस्ता में चहु मुखी की परकिरिया शुरू हो जाती है तो ये दोस्तो परंपरा धारने अवस्ता तो इसमें डी नमबर ऑप्शन सही उत्तर नेक्स्ट है जब इस्त्री पुरूस के एक्स वाई क्रोमोसोम मिलते हैं तब किसका जनम होता है तो दोस्तो तब किसका जनम होता है तो दोस्तो लड़के दोस्तों सहाचर यह सिद्धान्थ में आता है नेक्स निम्हें से सच्यवस्था की विष्था नहीं है तो दोस्तों सच्यवस्था की विष्था कि विष्था है वह कौन से नहीं तो वह कौर lemon । इसका राइट आंसर होजाए गा वह ऐट लब 37- рад चिंतन की विशेष्टा है तो दोस्तों चिंतन की विशेष्टा है वो कौन सी है तो देखोए परतिका आत्मक मानसिक बिंब संग्याना आत्मक तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये सबी डी नमबर उप्शन सहीतर नेक्स्ट है एक व्यक्ति राज नेता है इसलिए उसका व्यक्तित्व होगा एक व्यक्ति राज नेता है इसलिए उसका व्यक्तित्व होगा कैसा तो दोस्तों बहिर मुखी होगा सी नमबर उप्शन सहीतर नेक्स्ट है निम्न में बायोमेटरी सिद्दान्त के जरम दाता है तो वो कौन है तो वो है दोस्तों गॉल्टन ए नमबर option सेयुतर नेक्स्ट है पाठे करम को इकाईयों में विबक्त करने वाली प्रणाली है तो वो कौन सी है तो वो है दोस्तो बिनेटी का प्रणाली से नमबर option सेयुतर नेक्स्ट है अंतर मुखी व्यक्तियों को जूंग ने किन रूपों में बाठा है तो इसका राईट दिवे दरश्टि प्रण तो इसका राईट आंशर हो जागा ये सबी नेक्स्त है मनुस्य मस्तिक का चेतन भाग होता है दोस्तों एक बटा दस भाग होता है एक नमबर उप्शन सही उत्तर नेक्स्ट है जान अधिकार निर्देश एवं आलोचना बुद्धी इन चार सब्दों में समाहित है यह कथन किसका है तो दोस्तों यह कथन बिने का है नेक्स्ट है निम्न में से कौन पदानु कर्मिक सिद्धान्त के जनम दाता है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा तो बट तथा वर्नन ठीक है तो इसमें डी नमबर उप्शन सही उत्तर च्छेतर नमबर प्रशन है सर्जनात्मक्ता के कौन से गुनाते हैं तो दोस्तों कौन से गुनाते हैं तो नवींता लचीलापन मौलिक्ता यह सभी गुनाते हैं दोस्तों दोस्तों सर्जनात्मक्ता के अंतरगत ठीक है डी नमबर उप्शन सही उत्तर दोस्तों जैसे ही मैं प्रशन पढ़ता हूं आप तुरंत उत्तर सो तो ये किया गया है दोस्तो थोंडाइक के द्वारा ए नमबर का उप्शन सयुतर नेक्स्ट है चिंतन की विशेष्टा क्या है तो दोस्तो चिंतन की विशेष्टा क्या है तो परतिकात्मक, संग्यानात्मक, क्रियात्मक ये तीनों विशेष्टा चिंतन की है तो इसका राइ कहलाती है B number option सजीतर नेक्स्ट है 80 नमबर प्रेस ने 80 से 90 तक की बुद्धी लब्धी के बालक की बुद्धी होती है तो इसका right answer हो जाएगा वो है दोस्तों मंद बुद्धी होती है नेक्स्ट है निमनमेशे मुल्यांगन का तात्परिय है तो दोस्तों मुल्यांगन का तात पर यह नेक्स्ट है आगे देखिए RTE है तू धन की विविस्ता किसके द्वारा की जाती है तो दोस्तों RTE है तू धन की विविस्ता किसके द्वारा की जाती है तो यह दोस्तों के अंदर वराज सरकार के द्वारा की जाती है नेक्स्ट है इसमें देखिए लियोपोल्ड बेलोक ने CAT परिक्षन का निर्मान कब किया लियोपॉल्ड बेलोक ने CAT यानि कि कैट परिक्षन का निर्मान कब किया तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों 1948 में B number option सही उत्तर नेक्स्ट है आगे देखे मावा प्रैविदी का विकास किस के द्वारा किया गया त नेक्स्ट है सवेगा आत्मक बुद्धी सब्द का सरोपर्थम कब परियोग किया गया तो इसका सही तर हो जाएगा वो है दोस्तों गुनी सो नब्वे में नेक्स्ट है निम्न में से चिंतन के साधन है तो दोस्तों चिंतन के साधन है वो कौन से है तो वो है दोस्तों इसमें कौन से तो वो है बिम्ब संपर्ते बहसा तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो प्रक्सभी नेक्स्ट है नेक्स्ट है निम्न लिकित में से अभी करतिक एवं बाहरी दोनों हैं तो ए और भी दोनों इसका राइट अंसर हो जाएगा सी नमबर उप्चन एक अध्यापक मानचित्र की खाली रूप रेखा में केवल नदियों पहाडों वे घाटियों को परदस्चित करता है वहें विद्यार्थियों को मुख्य नगर रेलवे वे मुख्य नगरों को जोडने वाले राजमार्गों को चिनहित करने को कहा जाता है विद्यार्थियों को अन्य पुस्तकों वे मानचित्रों को अध्यान करने की इस दोरान मनाई होती है यहां अध्यापक के दोरा परियुक्त उपागम है तो वो उपागम कौन सा है तो व वो है कक्षा में समय पर आना डी नंबर उप्शन सहुद्टर नेक्स्ट है विवेक की अवस्ता किस इस्तर पर किस इस्तर के अंतरगत आती है तो यह आती है दोस्तो कौन से इस्तर के अंतरगत तो पोस्ट कन्वेंसल के अंतरगत बी नंबर का उप्शन सहुद्टर वो हिंदी के करेंगे ठीक है अपने 90 प्रस्न हो गए 60 प्रस्न तो अपने सामाजे कि विज्यान के किये थे फिर अपने 30 प्रस्न है वो बालविकास तथा 6-9 के कर लिए अब अपन दोस्तों बासाफस्ट में अपन हिंदी चूज करते हैं तो सबसे पहले दोस्तों हिंदी चूज में देखिए तुम मुझे अपना खून दो मैं तुमें सवतंतरता दूँगा या आजादी दूँगा आप सभी को पता है किस ने का था ये ठीक है सुबाच अंधर बोस ने का था तो यहां पर देखिए एक्राणमस से चार्णमन प्रेस्न है अपटित गद्यांस में से अपने को परशनों के उतर देने है ठीक है तो यहां पर देखिए अगर प्रेस्न है वो गद्यांस से समंदित अगर नहीं है ठीक है यानि कि व्याकरन से समंदित है तो दोस्तों गद्यान्स को पढ़ने की जूरत नहीं है तो देखिए यहां पे मैं आपको पढ़ के बता देता हूं क्योंकि प्रैस नहें वो गद्यान्स समंदित ही है देखिए मुझे तुम अपना खून दो और मैं तुम्हें सलतंतरता दूँगा यह गरजना उ पूरों में जल्दी जल्दी आगे भढ़ रही थी उसने सिंगापूर जीत लिया था और वहां से बर्मा की ओर चल पड़ा वापस होते हुए ब्रिटिस अधिकारी कई भारती सेनिकों को एकत्र कर एक सेना संगठित करने का प्रयात्न कर रहे थे ऐसे समय सुबास चंदर ब आदेश दिया कि भारत से अंग्रेजों को निकाल फैकने के लिए वे जापानी सेना के साथ रहकर युद करें उनके आगमन से इन सेनिकों में नव जीवन का संचार हुआ इस विश्वस्त और निर्भिक नेता के परती वे प्रसंसा के भाव से अबवित हो उठे और अपने उसने जापानी सेना के साथ कंदे से कंदा मिला कर भारत को सवतंतर करने के लिए युद किया तो यहां पे प्रस्तूत सब्द का अर्थ है तो प्रस्तूत सब्द का अर्थ क्या है तो वो है दोस्तों उपस्तित ए नमबर का उप्शन सही तर नेक्स्ट है जापानी सेना बारत सब्द में लिंग है तो भारत सब्द में कौन सा लिंग है तो पुलिंग लिंग है नेटा सब्द का विपरित लिंग होगा तो क्या होगा तो दोस्तों नेता सब्द का विपरित लिंग होगा नेतरी डी नमबर उप्द से लिंग है तो वो कौन सा है तो वो है दोस्तों इसमें बहुँचन बी नम्बर उप्शन सही उतर अब देखिए दोस्तों यहाँ पर अपने को चानमस से 100 प्रसन तक यानि कि 5 प्रसन मिलेंगे इसमें ठीक है तो अपने दोस्तों डाइरेक्ट इन 5 प्रसनों को कर लेते हैं देखिए यह जो सब्द दे र वो है दोस्तों इसमें यदी निक्स्ते तत्सम वे तत्बाव सब्दों का संगत यूगम है तो वो कौन सा है तो वो है दोस्तों आक्स आसू ठीक है हस्त का हो जाएगा हाथ है नवे का हो जाएगा नया उंच का हो जाएगा उंचा लेकिन आक्स का यहाँ पर आसू दे रख तो यहां पर रिखांकित सब्द क्या है जो दे रखा है ठीक है तो जो क्या है तो वो है दोस्तों सम्मंद वाचक सर्वनाम तो इसमें A नंबर ओप्शन स्यूटर नेक्स्ट है भारतिय साहिते का आदर्स उसका त्याग और उच्छ सर्ग है रिखांकित सब्द का अर्थ है त तो इसका अर्थ हो जाएगा, वो है नोचावर, डी नमबर उप्शन सयुतर, ठीक है, नेक्स्ट है, हम सुदरने की दुन में अंदा दुन्द सर चलाना सुरू करते हैं, रिकांकित पद में कौन सा समास है, ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, अंदा दुन्द दे र नमबर का उप्शन सयुतर, नेक्स्ट है, देखिए, निमन में से संग्या आसरित उपवाके नहीं है, तो वो कौन सा नहीं है, तो वो है दोस्तों, जब वर्षा हो रही थी, तब मैं कमरे में था, यह दोस्तों संग्या आसरित उपवाके नहीं है, बाकित तिनों के तिनों है सी नमबर ऑप्शन सही उत्र नेक्स्ट है निमन में सिर्व मिस्टर वाक्य है तो दोस्तों मिस्टर वाक्य में देखे कौन सा मिस्टर वाक्य है इसमें देखे मैं उस गर में रहता हूँ जिसमें पहले पांडव रहते थे तो दोस्तों इसमें ये मिस्टर वाक्य है तो इस में B नमबर का उप्शन सायुत्तर हो जाएगा नेक्स्ट है आगे देखिए एक सो तीन नमबर प्रैस ने ठीक है इसमें देखिए निम्न में से किरिया विशेशन आसरित उप्वाके नहीं है तो वो कौन सा नहीं है तो वो है दोस्तो उसका विचार है कि मोहन सचा आदमी है डी नमबर का उप्शन से उत्तर हो जाएगा नेक्स्ट है दिल में फपोले प पढ़ना मुहावरे का अर्थ क्या है तो वो है दोस्तो अत्यंत दुखोना सी नमबर का उप्शन से उत्तर हो गया रिखांकित वाक्यांस के लिए परियुक्त मुहावरा है तो दोस्तो इसके लिए परियुक्त मुहावरा है वो कौन सा है तो वो है दोस्तो इसमें कौन सा तो हो है अन जल उठ जाना D नममर का option सहितर हो जाएगा next बासा से सरग परणाली उप्योगी है तो यह दोस्तों व्याकरन में उप्योगी है D नममर option सहितर next अगे देखिए 107 नममर प्रेस्ट ने वह कौन सा वाचन है जो गद्दे में प्रियुक्त होता है परंतु पद्दे में नहीं वहें कौन सा वाचन है जो गद्दे में प्रियुक्त होता है परंतु पद्दे में नहीं तो इसका right answer हो जाएगा वो है दोस्तो मोन वाचन D नंबर का option सहीटर नेक्स्ट है प्रियोग विदी को क्या कहते हैं तो दोस्तो आगमन विदी कहते हैं C नमबर उप्शन सयुत्तर नेक्स्ट है अभी कर्मित अनुदेशन रेख्ये का प्रारंब किस ने किया तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो नेक्स्ट है मात्र बासा सिक्षन का सिद्दान्त निमन है तो वो क्या है तो वो है दोस्तो रूची का सिद्दान्त क्रिया सीलता का सिद्दान्त अभी प्रेणा का सिद्दान्त तो इसका राइट आंसर हो जागा उपरोक्त सभी नेक्स्ट है डाल्टन विदी को किस नाम से पुकारते हैं तो दोस्तों किस नाम से पुकारते हैं तो स्वाध्याई विदी के नाम से पुकारते हैं नेक्स्ट है बासा सिक्षन में अधिगम सामगरी का परमुक दाइत्व है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है विशे वस्तु के इस्तलों का उचित इस्पस्टिक रण करना बी नंबर का उप्षन सहीतर सामानित है जिन विश्यों का सिक्षन विद्याले में होता है वह कहलाता है तो वह कहलाता है दोस्तों पाठे करम ए नंबर उप्षन सहीतर हो जाएगा नेक्स्ट है कहानी सिक्षन में बरती जाने वाली सावदानी है कहानी सिक्षन में बरती जाने वाली सावदानी है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कथावस्तु में बयानक तरस्षे नहों कथावस्तु बालकों के इस्तरानुकूल हो उसमें गतिशील और करम बदता हो तो इसका right answer हो जागा उप्रोक सभी नेस्टें, निम्न में से मुल्यानकन का विशिष्ट च्हेतर नहीं है निम्न में से पर ile कन का विशिष्ट चेतर नहीं है तो इसका right answer हो जाएगा इसका right answer हो जाएगा ये सबी, D number option, next है, गीता बच्पन से ही मारवाडी बोल समझ लेती है, वहें कभी विद्याले नहीं जाती है, उक्त उधारण होगा, तो दोस्तों ये किसका उधारण है, तो इसका right answer हो जाएगा, वो है दोस्तों ये बासा अर्जन का उधारण है, next है, 11 तो गुनिश नंबर प्रैसन है, इसमें देखिए दोस्तों, बासा सिक्षन की प्रतेक्स विधी में, बासा अर्जन की स्वभाविक इस्तती का निर्मान होता है, B number option, सही उत्तर, next है, सैस्वर पाठन का मुख्य उत्दे से है, सैस्वर पाठन का मुख्य उत्दे से क्या है तो वो है, बच्चों की पढ़ने समंदी सिक्षन को समाप्त करना, D number का option सही उत्तर हो जाएगा, अब दोस्तों देखिए, यहाँ पे 21 से, अब मैंने आपको 120 प्रैसन तो यह कंप्लिट होगी, अब मैंने बासा, दोस्तों यहाँ पे संसकर्त चूज की है, ठीक है, तो संस मुझे मैं पहले ही आपको बता दिया था, मैंने पहले मॉडल पेपर के अंदर मुझे संसकर्ट पढ़नी कमाती है, तो आप स्क्रीन पे आपको दिख जाएगा सब्द, ठीक है, तो मैं अगर गलत पी पढ़ देता हूं, तो आप स्क्रीन पे पढ़ते हुए चलें, साथ मे ताकि ऐसे मत बोलना कमेंट में कि सरापू संसकर्ट पढ़नी नहीं आती है, अब मॉडल पेपर क्यों करवा रहे हो, ठीक है, ऐसे मत बोलना आप, तो 121 नमबर है, इसमें देखिए, पासान इती पदस्य विशेशन पदम किम, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, वो है तो इसमें चिक्कन, ठीक है, तो C नमबर का उप्शन सहीवतर, नेक्स्ट है, इसमें देखिए, सूग गठीते, द्रड शरी रहे, इतियत्र कह समासे, तो इसमें कौन सा समासे है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वो है इसमें, इसमें, दोस्तों करम धारे स सेंस आए नंबर का औपें सेंट नरिक्स्ट एंट, 123 नमभर पैसिन इसमें नरिक्षडे, काल समें वे स्वेलाया खते अपवे पदम वर्तते vitam dec दोस्तो इसमें कौन सा का रख है इसमें का रहक है pasta home do epilepsy अधर प्रते तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह इसमें कौन सा तो इसमें लेप परते हैं डिन उप्जन सहथ है 126 नंबर प्रेशन है इसमें देखिए से गच्च दुहम से वधम सम वो जानताम सुक्ति पूरियत तो दोस्तों इसमें क्या आएगा खालिस्तान में यहां पे देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है मनासी आएगा इसमें ए नंबर का उप्शन से उत्तर नेक्स्ट आते हैं तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों यह देखिए सी नंबर का उप्शन है ठीक है किसी भी वर्ण का जैसे कैवर्ण कैवर्ण आता है कैवर्ण का अंतिम अक्सर यान कि पांचवा अक्सर कोन होता है तो सभी वर्ण के पांचवा अक्सर ठीक है तो सी नंबर उप्शन स्युत्तर नेक्स्ट है इसमें देखिए कखा भ्याम प्रागद्र विसर्ग भहुती तो इसका राइट आंसर हो जाएगा देखिए इसको पढ़ लेना आप 128 नंबर प्रेस्ट को ठीक है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है जी हवा मूलिय है बी न अब प्रेसित स्युत्रें नेक्स्ट है जलस से बिना जीवना नास्त्र नहीं है तो यह सुद्म कृत तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें देखिए सारे सारे सब्द हैं वह यहां पे सुद रख के हैं जलेन विना जीवनम नास्ती जलात विना जीवनम नास्ती ये तीनों ही यहां पे दे रखे हैं ये सारे के सारे सुद्ध हैं तो D-Number का उप्शन से यूत्तर हो जाएगा इसका यहां पे देखें दोस्तों 131 से 35 प्रेशन है इसमें देखें विद्या विवदाय धनम मदाय सक्ति है परेशा परी पीडनाय खलस्य साधो विपरीत मेर्तते जानम दानम चै रक्षनाय तो यहां पे दोस्तों 131 नमबर प्रेशन है विद्या विवदाय इत्यातर की कारकम तो इसका सयुत्तर हो जाएगा वो है दोस्तो संपरदान कारकम है इसमें इनमबर उप्शन सयुत्तर नेक्स्ट है सक्ति है इतियत्र कहें परते है तो इसमें कौन सा परते है इसमें परते है दोस्तो कितन परते है तो इसमें सी नमबर उप्शन सयुत्तर नेक्स्ट है विवादा तो कि देखे सलोके असमीन की चंद है, तो इसका सयुटर है, वो है दोस्तो उप जाती, नेक्स्ट नाए यह तेसमीन कहा लिंगे, उसका राइट आंसर हो जाएगा, वो है दोस्तो इसमें कौन सा तो वो है लीूट, सी नम्बर उप्षम सयुटर, नेक्स्ट ए ई सुंदर हस् से कारणनम की नास्ती तो इसमें सहीत्र है वो है दोस्तो इसमें फाउंटेन लेख्यानहा city प्रियोग है। नेक्स्टे पाथ्थे पुस्तक प्रियोग सिदांते आ्याती तो इसका राइट आनसर हो जाएगा वो है दोस्तो सर्वम अध्यापकस से मित्रम अस्ती तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कुन सा तो वो है शामपठ अध्यापक का मित्र कोन है शामपठ यानि की बोर्ड बलेक बोर्ड नेक्स्ट है सेक्सिक प्रविधी उपागम सेक्सिक प्रविधी उपागमा धारनी अधिगम साधनम अस्ती तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों कौन सा तो वो है उबह विदी नेक्स्ट है गद्देश शिक्षनस से विदह संती तो इसका राइट आंसर है वो है दोस्तों इसम नमब्र उप्षण सेविद्त तर नेक्ष्ट weten एक सो अलिस नमब्र प्राश्ना इसमें देखिए व्याकरणा समंधी प्रशना भहुंती तो गर्वन्ती इसका राइट आंस्र हैं वह र है दोस्तो इसमें ज़र्णाव्न व्या थे तो इसमें दोस्ते Prose साय उत्तर नेक्स्टा शिक्सरणा भिरूची आव्शिक्on मस्ती तो इसका राइट अन्सलानजाएगा दोस्तों वह owes कौन 새 तो वह hu प्रयोक्ते सर्विशा करते डी नंबर उप्शन सही उत्तर नेक्स्ट है व्याख्या है करती सोपना नी तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अब वो है दोस्तो इसमें कौन सा तो इसका बिल्कुल सही उत्तर है वो है सट ती नंबर उप्शन सही उत्तर नेक्स्ट है संपर्ति कुन सा तो वो है सतत मुल्यान का नम ए नमबर उप्शन से उत्तर नेक्स्ट है मोखिकी परिक्षया प्रकट्यती तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो ज्यानात्मक पक्स सी नमबर उप्शन से उत्तर नेक्स्ट है मोखिक परिक्षया मुल्यानकन भहुती मोख नेक्स्त यह ओगया आज का अपना रिट भरती परिक्षा लेवल two के लिए कि दोस्तो सामाने विग्यान सामाने विग्यान का दोस्तो यानिकी सामाजिक विग्यान का दोस्तो यह model paper था अपना दूसरा नंबर का अगर आपने पहला model paper नहीं देखा है तो वो भी जा कि देख ले दोस्तों और अरध्यारेस Academy के YouTube चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें, मिलते हैं दोस्तों नेक्ट वीडियो में, जय हिंद, जय भारत.